इंडिया में लोनलीनेस के स्टेटिस्टिक्स के बारे में एक्यूरेट डेटा तो नहीं है, पर ये बात सच है कि पैंडेमिक ने इंडिया के अंदर लोनलीनेस के केसेस बढ़ा दिए हैं। इंडिया में लोनलीनेस बढ़ता जा रहा है। ब्राज़ील और टर्की के बाद इंडिया लोनलीनेस के मामले में थर्ड नंबर पे है। इंडिया में 43 परसेंट लोग अकेलापन महसूस करते हैं। ग्लोबल सर्वे के अकॉर्डिंग दुनिया भर में लगभग 33 प्रतिशत अडल्ट ने अकेलेपन की भावना एक्सपीरियंस की है। तो ये हिकिकोमोरी क्या है? 25 साल के कार्तिक के पेरेंट्स ने एक इंटरव्यू में कहा कि वो हमेशा शाय और इंट्रोवर्ट था, लेकिन पैंडेमिक के बाद उसके बिहेवियर में एक ड्रेस्टिक चेंज आया। उसने फैमिली के कॉल्स उठाना बंद किए, सोशल गैदरिंग्स अवॉइड करने लगा और हॉस्टल के रूम में खुद को अकेले बंद किया करता था। थर्ड सेमेस्टर के बाद जब वो घर वापस लौटा तो उसके बाद यूनिवर्सिटी गया ही नहीं, वो हिकिकोमोरी से जूझ रहा था। जापान में समाज से खुद को अलग करने और अकेले रहने की इस प्रक्रिया को हिकिकोमोरी कहा जाता है। इसका ट्रेंड जापान में बढ़ता जा रहा है। अकेलापन जब हद से बढ़ जाता है तो उसे हिकिकोमोरी कहते हैं, जो depression, personality disorder, insomnia, Alzheimer's disease आदि से भी जुड़ा हुआ है। तो ये लोनलीनेस आखिर क्या है? लोनलीनेस एक ऐसा इमोशन है जिसकी वजह से एक व्यक्ति अपने सराउंडिंग में से डिस्कनेक्टेड फील करता है। ये डिस्कनेक्टेड फीलिंग किसी स्पेसिफिक रीजन की वजह से हो सकती है, जैसे कि लव्ड वंस की लॉस, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये एक्सटेंडेड पीरियड ऑफ़ टाइम की वजह से हो, जैसे अकेलापन या सोशल आइसोलेशन। यह मन की एक अवस्था है जो किसी भी उम्र, लिंग या बैकग्राउंड के लोगों को प्रभावित कर सकती है। जो लोग अकेलापन का अनुभव कर रहे हैं वे ऐसा महसूस करते हैं जैसे कि उन्हें दूसरे लोग समझते नहीं हैं, उनका समर्थन नहीं करते या उन्हें महत्व नहीं देते। अकेलापन दो प्रकार का होता है। पहला इमोशनल लोनलीनेस मतलब भावनात्मक अकेलापन, और दूसरा सोशल लोनलीनेस मतलब सामाजिक अकेलापन। तो ये इमोशनल लोनलीनेस क्या है? इमोशनल लोनलीनेस एक ऐसी फीलिंग है जिसकी वजह से कोई इंडिविजुअल अपने रिलेशनशिप्स के अंदर इमोशनली अनसपोर्टेड या डिस्कनेक्टेड फील करता है। इसका मतलब ये होता है कि इंडिविजुअल के पास कुछ लोग हो सकते हैं पर वो इमोशनली याद नहीं करते या फिर उसे इमोशनली सपोर्ट नहीं मिलता है। किसी भी रिलेशनशिप में इमोशनल इंटीमेसी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इसके एब्सेंस से लोनलीनेस की फीलिंग भी हो सकती है। इमोशनल लोनलीनेस का इम्पैक्ट आपके मेंटल और इमोशनल हेल्थ पर पड़ता है और ये आपके रिलेशनशिप्स और वेलबींग पर भी निगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। ऐसे लोगों को ऐसा लगता है कि उनके पास ऐसे लोगों की कमी है जिन पर वे भरोसा कर सके या उनके साथ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर सके। सोशल लोनलीनेस किसे कहते हैं? सोशल लोनलीनेस या सोशल आइसोलेशन एक ऐसा एहसास है जिसमें लोग अपने आसपास के लोगों से जुड़े होने की कमी महसूस करते हैं। यही एहसास माहौल से अलग महसूस करने के कारण पैदा होता है।
जब लोग अपने आसपास के लोगों से जुड़े न होने के कारण अधिक समय के लिए सोशल लोनलीनेस का शिकार हो जाते हैं तो उन्हें डिप्रेशन और एंजाइटी जैसे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम होने के खतरे भी होते हैं। अब हम इसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। अगर आपको इमोशनल लोनलीनेस का एहसास हो तो किसी दोस्त या परिवार के साथ बात करें। कुछ ही देर की बात से आपका मूड बेटर हो सकता है और आप पॉजिटिव फील कर सकते हैं। याद रखें, आप हमेशा अकेले नहीं हैं। आपके चाहने वाले आपके साथ हैं और आपको मदद कर सकते हैं। कुछ सजेशन जो लोनलीनेस को ओवरकम करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं including socializing, volunteering, joining new social groups and engaging in new hobbies और activities that you enjoy. Additionally counselling या थेरेपी के थ्रू भी हेल्प ली जा सकती है। नंबर वन, सोशलाइजिंग। जितना हो सके अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से कांटेक्ट में रहे, नए फ्रेंड्स बनाने में कोशिश करें और सोशल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करें। इससे आपकी सोशल कनेक्शन को इम्प्रूव करने में हेल्प मिलेगी। नंबर टू, वॉलंटियरिंग। वॉलंटियरिंग एक अच्छा उपाय है। इससे न केवल आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, बल्कि ये भी आपको किसी अच्छे कॉज का हिस्सा बनने में हेल्प करेगा। Number three, joining new social groups. कुछ कम्युनिटी ग्रुप्स या क्लब ज्वाइन करें जिसमें आपका इंटरेस्ट है और वहाँ फ्रेंड्स बनाने की कोशिश करें। Number four, engaging in new hobbies और एक्टिविटीज। अपने पसंद के हॉबीज और एक्टिविटीज को परस्यू करें। इससे न केवल आपका टाइम पास होगा, बल्कि आपका माइंड रिलैक्स भी रहेगा। नंबर फाइव, काउंसलिंग या थेरेपी। अगर आपको सोशल लोनलीनेस बहुत ही सीरियस है तो आप काउंसलिंग या थेरेपी भी ट्राई कर सकते हैं। इससे आपका माइंडसेट और थॉट्स को समझने में हेल्प मिलती है और इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट भी होता है। ऊपर दिए गए सॉल्यूशन की मदद से सोशल लोनलीनेस का एहसास कम किया जा सकता है। If you like this video, subscribe to my channel and hit the bell icon for the notifications.